हलो इस्ट्रेंड्स आज की इस वीडियो का टोपिक है इट इज टाइम का प्रियोग करना समय हो गया है इज टाइम फोर यू टू गो टू स्कूल आपका स्कूल जाने का समय हो गया है यह जो सेंटेंस हैं इनफोर्मेशन दी जा रही है इन सेंटेंस से क्या दी जा रही है इनफोर्मेशन यहाँ पे यू प्रोनाउन का थार्ड फोर्म है यहाँ की ओब्जेक्ट फोर्म यहाँ पे हम यूज करेंगे प्रोनाउन का ओब्जेक्ट फोर्म It is time for us to take food हमारा खाना खाने का समय हो गया है It is time for them to take food उनका खाना खाने का समय हो गया है It is time for him to go to college उसका college जाने का समय हो गया है It is time for you to study तुम्हारा पढ़ने का समय हो गया है देखिए It is time for you to go to school तुम्हारा इसकुल जाने का समय हो गया है इन सेंटेंस में हम information दे रहे हैं सूचना दे रहे हैं यहाँ पे you, us, them, him, you यह pronoun के third form है यहाँ कि objective form हम use कर रहे हैं जो for लगा के हम use कर रहे हैं for के बाद for बाहाँ आझ अ हम आदी कर दो लगा हैं यहाँ कर दो है यहाँ कर दो हम आदो हैं